हेलो गाइस वेल्कम तो सरकीट इपैक तो चलिए प्रेंट आज का जो हमारा वीडियो है यह डिजिटल घड़ी का पुरा कंप्लीट वीडियो है जिसमें मैं आपको सरकीट डियागराम समझा के दिखा रहा हूं और इसमें एक एक्ष्ट्रा बेटरी यहां पे जो लगाने के दिखा रहा हूं जो के आटीसी मोडल में लगा रहा था बत्य यहां पर क्या हो रहता है के आटीसर का बेटरी जो है इस was Time के सबन की इस इसो क्भीकिलभ का रहता जिस्से हो क्या रहा था फ्रेंट की ये जो बेटरी डाउन हो जा रहता और हमारा जो टाइम है हमेशा के लिए reset हो जा रहा था तो आज मैं जो बताऊंगा फ्रेंट ये time आपका कभी reset नहीं होगा फ्रेंट तो कुछ इस तरीके से connection करके आप easily अपना time को reset नहीं करा पाएंगे तो फ्रेंट यहाँ पर जो पहले मैं उज़ कर रहा हूं एक छोटा सा 5 volt DC power supply बोल सकते हैं या मौल का charger कहीं उज़ कर रहा हूं फ्रेंट तो आपको फिर आपरी assemble करने के बाद यहाँ पर जो सारा चीज के connection में बता देता हूं simple में connection यहाँ से start करता हूं तो यहाँ पर charging module उज़ किया हूं 46 या छोटा सा charging module है कोई भी charging module है यहाँ पर लगा सकते हैं जो कि इस lithium battery को charge करे चार्ज होता है फ्रेंट तो यहां पर charging module ग्रेंगा charging module में से डिरیک्टी बेटरी का connect कर देंगा husband इस प्लस प्लवास को करते हूं यहाँ प कर दिया हूं और इस प्लस पॉइंट से लेकि इस प्लस पॉइंट में हमने कर दिया हूं ताकि यह जो चार्जी मॉडन के साथ यह हमारा बैटरी कनेक्ट हो गया है अब यहां पर क्या क्या हो फ्रेंट इस पिक्सल लेड़ी का प्लस पॉइंट है इस प्लस पॉइंट को यह एक डाइवर्ड लग चैके कि हमारा जो सही से डाटा काम करें यहां से मैं पि Yap के लिए हमारा जो box छोड़ दिया के ने इगेटीव प largest यहां पर ग्राउंड में जोड़ दिया है फ्रेंड इसे हमारा आडिनो ऐसी ड्राइब हो गया चलने लगा आडिनो से 5 वोल्ड लिया और आटीसी मॉडल में जोड़ दिया और नेगेटिव पॉइंट को इस चार्जी मॉडल या आडिनो से भी ले सकते हैं तो मैं यहां नेगेटिव पॉइंट को इस चार्जी मॉडल के थुरू यहां पर जोड़ा हूँ तो आडिनो से नेगेटिव पॉइंट को ग्राउंड से ले सकते हैं प्रण को दिकत नहीं है उसके बाद यहां पर ग्राउंड पीन एक सारे बटम में सोट कर दिया हूँ और बटम का जो भी पीन है यहां पर पांच नंबर पीन चार नंबर पीन तीन नंबर पीन ये तीनो प्रीन में अलग-अलग बटम को मैंने इहां पर कनेट कर देगा जिसे के पहला फिट ये दूसरा पिट न अस्बाइ सिचार करेंगा छे नंबर में उन्हिक सो कशे, बसलिंगा गते हैं सिंपल सा जो मारा कोड है उस कोड में 6 नंबर पर ड्राइब किया हुआ फ्रेंट आप आती है अटीसी में SDA और SEL SDA यहां पर VCC हम लों कनेट किये थे हैं और SDA और SEL VCC है गिया SEL फ्रेंट यहां पर SEL यहां पर SEL यह दो पोइंट है जो है यहां पर यह फाइब यह फाइब लेकर यहां पर कनेट करेंगा और यह फोर लेकर यहां पर कनेट करेंगा जो कि VCC के बगल में दो पोइंट होता है और यहां पर दो पोइंट जो छुट जाएगा उस पोइंट को यहां पर छोड़ देंगा फ्रेंट इसके बाद आपका घड़ी डिजिटल कुलोक जो आपका काम करने लगेगा तो फ्रेंड पहले वीडियो में आपने सारा चीज एसेंबल करने के दिख लिया था लेकिन आज जो हमारा इसी टोपेक पे सेकेंड वीडियो है जिसमें मैं कुछ-कुछ चीज बताऊंगा जो कि आ सारा चीज आपने देख लिया होगा जो नहीं देखें जाके लिंक इन डिस्क्रिशन में दिया हुआ हमारे चैनल पर जाके इसका कम्प्रीट वीडियो को देख सकते हैं जहां सारा चीज इसमें कर पाएंगे फ्रेंड और आज इस वीडियो में जो बताऊंगा जो कि प्रो चार्जिंग मोडूल नहीं उच करेंगा तो डाइवड उच करना पड़ेगा और नहीं डाइवड लगाएंगा फिर भी चलेगा लेकिन हमारे पास जो सरकीट डियाक्राम में आपको समझाया हूँ सेम उसी तरीके से आपको करना डाइवड को भी उच कर लेना सही रहेगा तो मैं चार्जर के बाद एक डाइवड उच करना डाइवड के बाद ही यहां पर पावर दे रहा हूँ यहां पर जो है सरकीट बूड को और डाइवड के बाद ही मैं यहां पर बेटरी उच करूंगा एक चार्जिंग मोडूल तो यहां पर डाइवड जो है हमारे यहां प को करना है फ्रेंट तो देखे फ्रेंट हमारा यह प्लस को प्लस में मैंने लगा दियों पिक्सल एलेडी और यह हमारा पिक्सल एलेडी का है और चार्जर का है तो पिक्सल एलेडी का प्लस पॉंट और चार्जर का प्लस पॉंट यहां पे करेक्शन हमने कर लिया हूं फ्रें यहां पर जो है फ्रेंट डाइवर का कनेक्शन यहां पर थोड़ा समय ने अलग किया हूँ लेकिन ऐसा आपको नहीं करना करके आप एक चार्जर पीन भी लगा यहां पर नीचे में दिख रहा है इस चार्जर पीन के बारे में हमने विडियों में या उसमें कोई जिक्र नही है फ्रेंट लेकिन चार्जर उसकर नहीं इसलिए फ्रेंट तो वैसा कोई दिक्कत नहीं है तो चलिए हमारा यहां पर लगबग कंप्लेट होने के बाद इसको बेक कर लेते हैं थोड़ा सा हम लोग चेक कर रहे थे और यह हमारा यहां पर क्या हो रहाना फ्रेंट बार बार यहां पर टाइम जो हमारा रिसेट हो जा रहा है किसी कारण बस इसलिए मैं यहां पर थोड़ा सा एक्ष्ट्रा दिमाग लगा के आपके लिए अच्छी तरीके से एक चीज़ को मैंने यहां पर बनाया हूं उसी चीज को मैं यहां पे डिफाइन करना का कोशिज कर रहा हूं ताकि जो प्रेंड कभी भी आप जो टाइम खराब ना हो इसलिए मैं यहां पे थ्वROजा एक्स्ट्रा आपको मोटिवेट कर रहा हो ताकि आपका जो टाइम कभी घड़ बनना हो देखिए फ्रेन यहां पे 00 हो जा रही है को मैं उज़ कर रहा हूं जिससे कि आपका यह प्रोग्लम सोल्व हो जाएगी तो एक डावट लगा सकते हैं जो कि आटीसडी का पावर जो पिक्सलेड़ी में नहीं जाए चार्जर से ही पिक्सलेड़ी को पावर जाए तो चलिए मैं डियाग्राम में जिससा बताया हूं सेम को इसे ही करना और यहां पर फ्रेंट एक छोड़ा सा मोडूल है चार्जिंग मोडूल जो कि लिए वूच करूंग जो कि उबर चार्ज ना करें बैटरी को क्योंकि हमारा घड़ी जुह है रात दिन लगे रहेगा इसमें और प्रोलम हो सकते बैटरी को विसपोड भी हो सकता ज्यादा ओवर चार्ज होने से तो इसा प्रोलम ना हो इसलिए में यहां पेक तो चलिए फ्रेंड हमारा जो है charging मौड़ल में, बैटरी का plus point और negative point को यहां पे connect करेंगे फ्रेंड और यहां पे मैंने plus point को connect कर लिया हूँ और negative point को भी यहां पे connect कर लिजिएगा फ्रेंड और हमारा जो है यह सारा चीज complete होने के बाद यहां पर आगे connection और भी मैं बताता हूँ पहले battery का negative और positive point को connect कर लिए तो charging module में मैंने battery का negative point और positive point को मैंने connect कर लिया हूँ तो थोड़ा बहुत आपका solving करने में problem हो सकता है तो यहां पर अपना connection कर लिजेगा easily और चली यहां पर दो wire को और connect करेंगा जो की output लिका लेंगा जिससे केमारा RTC और Arduino चलेगा पिक्सलेडी इसमें से नहीं चलाना आपको कभी भी क्योंकि यह बैटरी से पिक्सलेडी का load नहीं ले पाएगा क्योंकि पिक्सलेडी को चलाने के लिए 5V की जूरत होती है कभी जाएका आपका brightness और quality भी आपको मिलेगा तो चली यहां पर बैटरी का positive और negative यहां पर जोड लिजिएगा प्रेंट जोडने के बाद आप यहां पर आटीसी या आटीनो बोड में negative पॉंट में जोड़िएगा जिससे की आटीसी को भी नेगेटिव जाए और आटीनो को भी नेगेटिव जाए तो हमने negative पॉंट में connect किया हूं मेन पावर के लिए जो कि 5V यहां पर आ डाग्रम भी आपको बताया हूं डाग्रम में भी आपको समझा दिया हूं तो चलिए यहां पर connect कर लेते हैं यह हमारा इसके साथ connection हो गया है अब यहां पर फ्रेंट इसको charging के लिए charging मतलब हमारा जुँआ है Simplace Power Supply या charger बोल सकते हैं मौयल का तो मैंने मौयल का charger में connect करूँगा तो यहां से दो पॉइंट को लिका लेंगा जूकि charger के साथ यहां पर connection होगा फ्रेंट तो चलिए इसको connection कर लेते हैं बहुत ही easy है connection प्रेंट और बहुत ही असान है डियागराम को अगर समझ लीजिएगा तो फ्रेंट और चलिए हमारा यहां पर connection हो गया है और चलिए इसको charger के साथ connect करेंगे और इसको charger और पिक्सले लेडिके light इसी के साथ आपका जो है फ्रेंट connect होगा तो फ्रेंट negative point को directly connect करेंगा जो कि negative point होगा फ्रेंट बाकी plus wire को यहां पर अलग से connect करेंगा ताकि जो आपका charger से plus wire आय रहा है उसी charger वाली point में plus wire को connect करेंगा जो कि charger से directly charging मोडल को जाए और pixel LED को plus wire जाए जो कि charger के साथ हमने इसमें connection किया हूं जो कि आपको साफ साफ नहीं दिख रहा हो लेकिन मैं जो बता रहा हूं simple वही सही करना फ्रेंट डागराम के मंदद से तो चलिए फ्रेंट हमारा जो यहां पर लगवा connection हो चुका है और इसको यहां पर assemble कर लेते हैं और उसको भी try करके दिखाते हैं यहां पर इसका जो है घड़ी का timing कभी change नहीं होगा फ्रेंट अब तो चलिए सारा चीज को assemble कर लेते हैं फ्रेंट और फ्रेंट यह वीडियो अगर इस चीज का और घड़ी का किसी को पार्ट चाहिए या कोई भी चीज चाहिए तो आपको इजली आपको मिल जाएगा फ्रेंट लेकिन अभी जो कोस्ट हमारा है बहुत ही जादा लगेगा लेकिन यह साड़े 3000 से 4000 के अंदर इतना पर डिजिटल को अप में पना के दे सकते हैं और क्वेश्ट को कट्टी करने के बाद ही आपको जो है लेटिस प्राइज क्या होगा कम भी हो सकता है फ्रेंट और डिजिटल क्लोग को छोटा भी करूंगा जिसे की कम प्राइज में अच्छी तरह के से बनाया जा सके और जिसको इतना बड़ा डिजिटल कुलोग चाहिए उसको इतना बड़ा डिजिटल कुलोग आप ले सकते हैं तो बहुत ही मस्त क्वाल्टी का डिजिटल कुलोग हमने बनाया हूं और वीडियो देखके भी आप सेंबल कर सकते हैं सरक् chains वोड हमसे purchase कर सकते हैं सारा चीज हमcomb से मिलजागा जो नहीं कर पाएंगें फ्रेंड कोडंग डिक्स्वु लिंक ण डिश्क्रसिं में दिया हूआ सब कर दिया हूआएं वह पजाकि आप जून करें और शारा चीज का डिटेल्स आपको जागा फ्रेंड तो फ्रेंड मेरा एकी रिक्वेस्ट रहता है चेनल को सिस्क्राब कर दीजिएगा ताकि एसे लेटेस वीडियो आपको देखने को हमेशा मिलते हैं तो चलिए फ्रेंड तब तक के लिए भाई फिर से एक नया वीडियो और एसे इंटरस्टिंग वीडियो को साथ में फिर से मिलते हैं बरेंड तो करते हैं लेक्वारा की कहीं हम्नाओ कि 걱정 फिर से कया है झाल झाल झाल